Hello friend, this is Manish, welcome to Sir Classes. Press bell icon ताकि मैं वीडियो जो डालूँ आपको सही समय पर मिल सके। Please subscribe my channel, share, like also. आज हम लोग बात करेंगे PRAGMATISM के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था Idealism और Naturalism के बारे में। अगर किसी को किसी से ये वीडियो छूट गया हो तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहाँ से ये पढ़ सकते हैं। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं PRAGMATISM। Hello friend, today I am going to start PRAGMATISM. I had already discussed in previous cla-, uh, videos Naturalism and Idealism. आज हम बात करेंगे PRAGMATISM की बात। ये फिलॉसफी का चैप्टर का थर्ड चैप्टर है जो हम लोगों को B.Ed सिलेबस में पढ़ना है। आज PRAGMATISM में हम लोग देखेंगे क्या-क्या पढ़ना है। पहले हम लोग कंटेंट जान लेते हैं कि इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या। तो सबसे पहले हम जानेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ PRAGMATISM के बारे में और दूसरा हम लोग जानेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ PRAGMATISM, उसकी प्रिंसिपल्स क्या होती है, किस आधार पर, किस बेस पर PRAGMATISM काम करता है। फिर उसके बाद हम लोग जानेंगे कि education, aim of education in PRAGMATISM, education जो होती है PRAGMATISM में कैसी होनी चाहिए, किस, uh, किस अकॉर्डिंग एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड करनी चाहिए, इसमें हम लोग देखेंगे। मेथड, जो एजुकेशन प्रोवाइड करने की जो प्रोसेस है, मेथड है, वो कैसी होनी चाहिए, तो यानी method of teaching in PRAGMATISM जानेंगे। फिर उसके बाद करिकुलम कैसी होनी चाहिए PRAGMATISM का, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग जानेंगे इसके समर्थक कौन-कौन थे, प्रवर्तक कौन-कौन थे, एक्सपोनेंट ऑफ PRAGMATISM जिसको हम लोग बोलते हैं, वो भी हम लोग देखेंगे। फिर उसके बाद हम लोग जानेंगे कि स्कूल, स्कूल की कंडीशंस, स्कूल कैसी होनी चाहिए PRAGMATISM के बारे में, PRAGMATISM में वो हम लोग देखेंगे। फिर हम लोग रोल, टीचर, टीचर का रोल देखेंगे, role of teachers in PRAGMATISM। उसके बाद डिसिप्लिन कैसी होनी चाहिए PRAGMATISM में और इसके मेरिट्स क्या है और डिमेरिट्स, बहुत सारे लोगों ने इसके क्रिटिसाइज किए PRAGMATISM के बारे में, उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज हम लोग चलते हैं कॉन्सेप्ट, पहले हम लोग कॉन्सेप्ट देखते हैं क्या क्या PRAGMATISM क्या कहता है। तो इसमें हम लोग एक PRAGMATISM जो होता है, प्रैग्मा जो इज्म से बना है, प्रैग्मा, प्रैग्मा का मतलब होता है व्यवहार और इज्म का मतलब होता है, अ, बाद, यानी व्यवहारिक बाद। इसको प्रयोजनवाद भी बोल सकते हैं। यानी प्रैग्मा का मतलब होता है प्रयोजन यानी एक्टिविटी, और, और इज्म का मतलब होता है वाद, प्रयो-, प्रयोजनवाद। तो ये वर्ड जो है ना, एक ग्रीक वर्ड प्रैग्मा से आया है, जिसका मतलब ही होता है एक्टिविटी ऑफ वर्क डन। जो हम लोग का-, करते हैं, जो अपने एक्टिविटी से जो भी गेन करते हैं चीज़ों को, उससे हम लोग, अ, इस, इस PRAGMATISM में हम लोग पढ़ेंगे। दूसरी चीज़ है pragmatist believe in change. Pragmatist जो होते हैं वो चेंज में बिलीव करते हैं। वो मतलब वो ये नहीं मानते हैं कि जो चीज़ पहले से बना दिया गया है वही शाश्वत है। वो कहते हैं कि आज जो चीज़ सत्य है तो कल असत्य भी हो सकता है, जो असत्य है अभी वो कल सत्य था। तो कहने का मतलब है वो टाइम टू टाइम चेंज होते रहते हैं। तो it is a philosophy of practical experience. ये, ये जो फिलोसफी है पूरी किस पे डिपेंडेंट है? प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पर डिपेंडेंट है। तो इसमें कोई शाश्वत है, मतलब इसमें कोई एकदम फिक्स्ड नहीं है, जिसको हम बोल सकते हैं ना, जैसे Idealism में बोले थे कि, अ, जिसको हम लोग सुप्रीम किसको माने थे तो गॉड को माने थे, और हम लोग, अ, फिर उसके बाद पढ़े थे, अ, Naturalism में, तो Naturalism में सुप्रीम नेचर को माने थे। तो उसमें बोला गया था कि हमारा ये विश्व, ये ब्रह्मांड, ब्र-, ब्रह्मांड जो है आपका, जो पूरी यूनिवर्स को कौन चला रहा है, कंडक्ट कर रहा है, तो एक गॉड, एक स्पेशल, अ, पावर है। लेकिन ऐसा नहीं है। PRAGMATISM में कहते हैं कि जो भी चीज़, ये जो पूरा ब्रह्मांड जो बना हुआ है आपका, ये एक तत्व से बना हुआ है, अलग-अलग तत्व से बना हुआ है, और इसको, इस तत्व को, अ, कहने का मतलब है कि, अ, स-, ये बिना एक्टिविटी का, बिना फॉर्म का ये नहीं हो सकता। और ये एक्टिविटी करते कौन है? तो ह्यूमन बींग्स। यानी PRAGMATISM में इम्पोर्टेंस ही दिया गया, सेंटर्ड किया गया, तो ह्यूमन बींग्स को बताया गया कि ह्यूमन बींग्स कुछ भी कर सकते हैं। वो प्रूफ, यानी इसमें ये बताने की कोशिश किया गया कि कोई भी काम को एक्सपेरिमेंट के थ्रू, यानी प्रूफ के थ्रू शो करना है। जब तक कोई भी चीज़ों को हम लोग करेंगे नहीं तो हम लोग उसको गेन नहीं कर पाएंगे। इसमें ये चीज़ बताने की कोशिश किया गया। तो सबसे पहले PRAGMATISM as a philosophical movement began in United States. ये जो आया कहाँ से? तो यूनाइटेड स्टेट में स्टार्ट हुआ था, 1870, नाइनटीन सेंचुरी में ये स्टार्ट हुआ था। तो इसका जो समर्थक थे William James, PRAGMATISM temper mind and attitude, it's also theory of nature and theory of about reality. Actually जो थ्योरी जो है, थ्योरी जो है आपका नेचर से जो लेते हैं, फिर उसको हम लोग अपने अकॉर्डिंग उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं, और उसे हम लोग डूइंग बाय डूइंग, जो भी करने के बाद जो रिजल्ट आता है, इससे, इसमें हम लोग बिलीव करते हैं। जॉन डेवी, हमारे सिलेबस के अनुसार जॉन डेवी पर ज़्यादा फोकस करनी है। जॉन डेवी के अनुसार John Dewey is consider as a father of PRAGMATISM. John Dewey के अनुसार हम लोग को पढ़नी है, और उन्हें PRAGMATISM का फादर भी कहा जाता है। PRAGMATISM is also called instrumentalism because ideas are tools thought enlarge its scope and usefulness by testing itself on practical issue. तो PRAGMATISM जो है इसको इंस्ट्रूमेंटलिज्म भी बोला जाता है कि हम लोग इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, day to day instrument use करते हैं अपने किसी भी एक्टिविटी को फाइनल जो रिजल्ट होता है, कंसिक्वेंस जो होता है, उस चीज़ों को पाने के लिए, है ना। तो इस चीज़ों में क्या-क्या यूज सकते हैं, यूज कर सकते हैं, तो हम लोग अपनी आइडियाज, माइंड को एज ए टूल्स के रूप में यूज करते हैं, ताकि चीज़ों को हम लोग चेंज कर सकते हैं, चीज़ों को प्रूव कर सकते हैं।
इसमें pragmatism advocate the experimental method of science. तो साइंस भी हमें यही बताती है कि पहले एक्सपेरिमेंट करो और उस चीज़ों से जो भी रिजल्ट आता है उसको आप क्या करो, फॉलो करो। तो जैसे एक एग्जांपल ले लो ना कि <clears throat> आप बात कर लेते हैं कि आप एक दूध लेते हो तो दूध से क्या बनाते हैं हम लोग, दही भी बनाते हैं। फिर दही, एक दही हो गया, फिर दूध से क्या बनाते हैं, दही से क्या बनता है, तो दही से घी भी बनता है। तो PRAGMATISM में यही क्या है कि अगर आपके पास दूध है तो आप अपने टेक्निक से, अपने मेथड से, अपने एक्सपेरिमेंट से आप उसे दूध बना सकते हो, सॉरी दही बना सकते हो और दही से फिर घी बना सकते हो। लेकिन Idealism में है कि घी एक प्रकार का तत्व है, फिर दूध अलग है, दही अलग है। तो लेकिन PRAGMATISM कहता है कि अगर आपके पास नॉलेज है, आपका, आपके पास वो एक्टिविटी करने के लिए काफ़ी अच्छी माइंड है, तो आप चीज़ों को क्या कर सकते हैं, आप चेंज कर सकते हो, आप चीज़ों को बना सकते हो। तो सेम कंडीशंस यहाँ पर PRAGMATISM में बोला गया कि दूध अगर आपके पास है तो आप बहुत सारे प्रोसेस से, अगर आपको आइडिया है कि आप किस प्रोसेस से आपको दूध बनानी है, दूध सॉरी दूध से दही बनानी है, दही से घी बनानी है। तो इसमें यही एक्सपेरिमेंटल मेथड का इंट्रोड्यूस किया गया है, एक्सप्लेन किया गया है। तो इसे एक्सपेरिमेंटलिज्म भी कहते हैं और इंस्ट्रूमेंटलिज्म भी कहते हैं। तो अब हम बात करते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ PRAGMATISM के बारे में। तो इसके प्रिंसिपल्स क्या क्या है, तो ये चेंज में बिलीव करते हैं कि जो ये कोई ज़रूरी नहीं है फिक्स्ड, मतलब कोई भी चीज़ नहीं होता है, ये डे टू डे क्या होते हैं, चेंज होते हैं। आज हमारा थॉट्स कुछ है, कल मान लेते हैं कुछ और, ये फिक्स्ड नहीं होता है। आप मान लेते हैं कोई भी साइंस का थ्योरी है तो उस चीज़ों को आज जो बना दिया गया है वो चीज़ कल चेंज भी हो सकता है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, प्रैक्टिकल करना होगा, प्रैक्टिस करना होगा। तो गिव्स इंपॉर्टेंट टू एक्शन, ये एक्शंस पर बल देती है। Gives important to experience, experience पर बल देती है। Gives important to experimentations, experimentations पर बल देती है। बिलीव ऑन प्रेजेंट, ये PRAGMATISM प्रेजेंट में बिलीव करता है, ना ये पास्ट में बिलीव करता है, ना ये फ्यूचर में बिलीव करता है। अगर आपका प्रेजेंट अच्छा होगा तो इन फ्यूचर आपको अच्छी होगी, रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा। Truth is found by its, its result. Truth यानी ट्रूथ जो ये आ, मिलता है इस मेथड से, तो इसको आपको रिजल्ट के बाद, यानी जो ट्रूथ ऐसा नहीं है कि किन्होंने कह दिया कि ये चीज़ होती है, तो जब तक हम उसे प्रूफ करके नहीं देखेंगे तब तक वो, वो चीज़ इसमें हम लोग मानेंगे नहीं, वो ट्रूथ नहीं है। PRAGMATISM के अनुसार ट्रूथ वही चीज़ होती है कि जो चीज़ हमने प्रूफ किया और प्रूफ करने के बाद जो रिजल्ट आया वही वो ट्रूथ है। ट्रूथ कोई क्या कही हुई बातें नहीं होती है, ये एक प्रूफ करके देखती है कि हाँ वो सच है या नहीं है। तो अब हम लोग बात करते हैं एम्स ऑफ एजुकेशन का। तो it gives important to activity based learning. इसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारा एजुकेशन कैसी होनी चाहिए, तो हमारा एजुकेशन एक्टिविटी बेस्ड होनी चाहिए।
Development of activity and experience based learning, हमारा एक्सपीरियंस बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए। और इसमें नेचुरलिज्म में भी नेचर को सुप्रीम माना गया था, चाइल्ड सेंटर्ड, चाइल्ड को फोकस किया गया था, यहाँ पर भी चाइल्ड को फोकस किया गया, चाइल्ड को सेंट्रल, सेंट्रलाइज्ड किया गया है, यानी सेंटर्ड माना गया, सेंटर में रखकर ही हमारा एजुकेशन को प्रोवाइड करनी चाहिए। सोशल एडजस्टमेंट होनी चाहिए, क्रिएशन ऑफ गुड वैल्यूज, हमारी जो वैल्यू यानी हमें जो अपने अंदर में कैसी वैल्यू को क्रिएट करनी चाहिए, तो good. PRAGMATISM make man optimistic, PRAGMATISM जो बनाती है आदमी को एक आशावादी, एनर्जेटिक, शक्तिशाली और एक्टिव और एक्टिविट, एक्टिव बनाती है। It gives him self confidence, ये PRAGMATISM हमारे अंदर क्या लाती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस लाती है। कोई भी चीज़ अगर मान लेते हैं कि आप एग्जाम ले, लिखते हो तो उसका रिजल्ट अगर आता है पॉजिटिव तो आपकी कॉन्फिडेंस क्या होगा, बिल्ड होगा, बढ़-, बढ़ेगा एंड ग्रो करेगा। The child creates value through his own activity, और चाइल्ड जो अपना जो वैल्यू होते हैं वो बढ़ा सकते, क्रिएट कर सकते हैं अपनी अच्छी अच्छी एक्टिविटी करके, नए नए एक्टिविटी करके। The children must learn the technique of managing their own affairs in the social and the would be a good preparation for life. तो हमें जो अपना चिल्ड्रन मस्ट लर्न सीखनी चाहिए, ज़रूरी होती है technique of managing own affairs in schools and the would be a good preparation of life. हमें टेक्निक पर बात, इसमें PRAGMATISM में टूल्स की बात कही गई है, टेक्निक की बात कही गई है, मशीन की बात कही गई है कि हम लोग अपनी टेक्निक से, अपनी एक्सपीरियंस से क्या करनी चाहिए, डे टू डे अपने लाइफ में सीखनी चाहिए। PRAGMATISM does not lay down any aims of education in advance. It believed that there can be no fixed aims of education. PRAGMATISM में ये भी बोला गया कि एजुकेशन में जो थियोरी बना दिया गया है, जो फिक्स्ड कुछ भी नहीं होता है, ये हमेशा चेंजेबल होता है। Life is dynamic and subject to constant change. तो लाइफ बड़ा, बहुत बड़ी चीज़ होती है, डायनेमिक होती है, तो को-, जो सब्जेक्ट होनी चाहिए वो टाइम टू टाइम चेंज रहे होनी चाहिए। And hence the aims of education are bound to be dynamic. और एजुकेशन हमारे भी क्या होनी चाहिए, काफ़ी बड़ा। Education deals with human life, education, uh, human life को डील करनी चाहिए। एंड इट मस्ट, ये हमारा ह्यूमन लाइफ के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, प्रेजेंट में क्या सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए, उसके नीड्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। It must help the children to fulfil their biological and social needs. अब बात करते हैं हम लोग, children should be so trained that they may be able to solve their present day problems. Children को होनी चाहिए, ट्रेंड करना चाहिए, कैसा, उन्हें जो प्रेजेंट में मान लेते हैं कि, अ, कोई भी प्रॉब्लम आता है तो उनको सॉर्ट आउट, उनको सॉल्व करने के लिए उनमें कैपेबिलिटी होनी चाहिए, उन, उनको ऐसा बनाना पड़ेगा। ऐसा PRAGMATISM मानता है कि हमें बच्चों को ऐसा बनाओ कि वो अगर कहीं कुछ प्रॉब्लम में फंसते हैं तो उसे सॉर्ट आउट, उसे सॉल्व करने में वो अपने आप को काफ़ी अच्छे फील कर सके और उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। Efficiency and adjust themselves to social environment, और अपने PRAGMATISM के अनुसार वो आजकल के बच्चे ऐसे होनी चाहिए, उन्हें ऐसा बनाओ कि अपने सोसाइटी में ढल सके और उनके अनुसार चल सके और चीज़ों को आ, मतलब ऐसा ना हो कि जो चीज़ वो एडजस्ट ही नहीं कर पाए अपने आप को, तो उन्हें एडजस्ट करने लायक बनाना चाहिए। मेथड क्या कैसी होनी चाहिए टीचिंग मेथड, तो मेथड जो होनी चाहिए प्रोजेक्ट मेथड होनी चाहिए हमारा, कोरिलेशन मेथड होनी चाहिए, प्लेवे मेथड होनी चाहिए, एक्सपेरिमेंटेशन मेथड होनी चाहिए, एक्टिविटी मेथड होनी चाहिए। The child is the central figure in this method, child को सेंट्रल फिगर में रखकर कोई भी चीज़ों को पढ़ाना है। PRAGMATISM method is an activity होनी चाहिए, यानी ये सबसे बड़ी इस पे बात कही गई कि हमारा इसमें एक्टिविटी बेस्ड मेथड होनी चाहिए। Pragmatic method is thus a problem solving method. The child has to be placed in a real situation which he has to tackle. हम the child has to placed real situation which he has to tackle. इसमें यहाँ पर ये कहा गया कि चाइल्ड को आप वैसा बनाओ कि कोई भी सिचुएशन को, कोई भी चीज़ों को टैकल कर सके, वो घबराए नहीं, वो अपने आप को वहाँ पर अपने आप को स्ट्रेंथ फील कर पाए और अप, वो चीज़ों को वहाँ से प्रॉब्लम से बाहर निकलने में अपने आप को मदद कर सकते हैं। उन्हें ऐसा ऐसा नहीं कि वो घबराएं वो चीज़ों को लेकर, तो ऐसा नहीं होनी चाहिए। PRAGMATISM के अनुसार उन्हें सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्ड करनी चाहिए उनके बच्चों के अंदर। Self child should learn by doing. सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट इसमें यही है कि लर्निंग बाय डूइंग, यानी बच्चों को ऐसा नहीं मगिंग अप पर नहीं होनी चाहिए, मगिंग अप पर ना पढ़ाकर उन्हें कोई भी चीज़ को सीखे सिखाने के लिए आपको डूइंग, लर्निंग बाय डूइंग, यानी कोई कर के सीखो, कोई चीज़ों को करो उसके बाद उससे सीखो, यानी प्रैक्टिकल बेस्ड होनी चाहिए। The great maxim of PRAGMATISM education. तो यहाँ पर हम लोग का बात करते हैं the teaching learning process social and and bipolar process. यहाँ पर इसमें क्या टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कैसी होनी चाहिए, बाइपोलर प्रोसेस होनी चाहिए। बाइपोलर कहने का मतलब होता है कि इंट्रैक्शन, टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में इंट्रैक्शन होनी चाहिए। और इसमें बात करते हैं learning takes place as an interactions between the teachers and the thought, while idealism gives first place to the teachers. Idealism first place दिया था टीचर्स को और Naturalism में हम लोग सुप्रीम माना गया था नेचर को। लेकिन यहाँ पर क्या होती है कि इसमें थॉट को ये किया गया है कि थॉट होनी चाहिए जो एक दूसरे को इंटरेक्ट हो सके टीचर और स्टूडेंट के बीच में कोई भी सब्जेक्ट पर।
Between thought and action they give first place to action. यहाँ पर एक्शन हो गया, थॉट हो गया, ये सब चीज़ों को फर्स्ट प्लेस माना गया है। Decry verbalism and encourage action. Pragmatism किसके अगेंस्ट में? वर्बलिज्म के अगेंस्ट में है। और जो मतलब वर्बलिज्म का मतलब होता है रूढ़िवादी, एंड इनकरेज एक्शन, और एक्शन को इनकरेज करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं करिकुलम की। तो करिकुलम कैसी होनी चाहिए? तो चाइल्ड के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, चाइल्ड सेंटर्डनेस है ना, होनी चाहिए। Curriculum should be activity based होनी चाहिए। करिकुलम जो हो वो एक्टिविटी बेस्ड होनी चाहिए। इसमें learning should be based on child experience. तो लर्निंग हम लोग सीख सकते हैं आ, किस होनी चाहिए, कैसी, चाइल्ड एक्सपीरियंस के according. Principles of utility, subject they include is language. Subject इसमें क्या क्या होनी चाहिए? लैंग्वेज होनी चाहिए, साइंस होनी चाहिए, psychology, mathematics, domestic science and sociology. The curriculum should be framed on the basics of certain basics principles. These are utility, interest, experience और integrations. तो करिकुलम बच्चों को यूटिलिटी के बेस्ड पर होनी चाहिए, इंटरेस्ट बेस्ड होनी चाहिए, एक्सपीरियंस बेस्ड होनी चाहिए, इंटीग्रेशन बेस्ड होनी चाहिए। Practical utility is the watch word of pragmatism. अब बात करते हैं the subject like psychology and sociology which deals human behaviour. तो सब्जेक्ट जो होती है साइकोलॉजी, सोशल, जो क्या डील करता है ह्यूमन बिहेवियर को, इंक्लूडेड द करिकुलम. इस टाइप का सब्जेक्ट हमारा जो हमारे बिहेवियर, ह्यूमन की बिहेवियर को डील कर सके, उससे बच्चों को बीच में मोरल एक्टिव, मोरल नॉलेज दे सके, मोरल लर्निंग दे सके, ऐसा करिकुलम में इंक्लूड करनी चाहिए। Curriculum should include subject life reading. Curriculum में क्या और इंक्लूड करने की चीज़ें, जैसे हमारा reading, writing, arithmetic, nature study, hand work, ये सभी चीज़ों को हम लोग को इसमें इंक्लूड करनी चाहिए। अब इसका इनका PRAGMATISM को मानने वाले समर्थक कौन-कौन थे? तो सबसे पहले जॉन डीवी थे, जो हमारे सिलेबस में भी इन्हीं के अकॉर्डिंग पढ़ना है। जॉन डीवी अमेरिका के थे और इन्हें फादर ऑफ PRAGMATISM भी कहा जाता है। फिर विलियम जेम्स हुए, प्रोटोगोरस हुए, हेराक्लिटियस हुए, Charles Spears and W H Kilpatrick हुए। ये सभी समर्थक एक्सपोनेंट्स हैं। फिर उसका स्कूल कैसा होना चाहिए? तो according to John Dewey, school miniature of society. School जो होता है हमारा सोसाइटी का मिनिएचर होता है। It is a social institution which develop, जो, जब हमारे social sense of duty to our society and nations, जो बच्चों की माइंड को, बच्चों की सेंस ऑफ ड्यूटी जो होती है उस चीज़ों को डेवलप करने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक स्कूल। तो स्कूल का होना बहुत ज़रूरी है। Any school environment which inspire children, experimentation is school for them. Social environment जो होनी चाहिए विच इंस्पायर चिल्ड्रन एक्सपेरिमेंटेशन, तो बच्चों के सेंटर्ड होनी चाहिए, उन स्कूल में एक्टिविटी बेस्ड होनी चाहिए और हमारे सोसाइटी जो लाइफ होती है, हमारे सोसाइटी में जो घटित होते हैं उसके अकॉर्डिंग हमारा एनवायरनमेंट बनानी चाहिए स्कूल्स में।
टीचर्स की रोल क्या होनी चाहिए, कैसे टीचर्स होनी चाहिए, तो वो एक ऑब्जर्वर के रूप में काम करें, फ्रेंडली के रूप में काम करें। ऐसा नहीं है कि आप उन्हें एक एज अ टीचर मतलब डांटे डपटे, ऐसा कुछ नहीं है। उन्हें आप फ्रेंडली वे में फेस कर सकते हैं। बच्चों को गाइडर के रूप में उन्हें उनके साथ रह सकते हैं, बच्चे के साथ में। Philosopher, according to pragmatism teacher is useful even though the indispensable. The position of teacher is to guide और adviser. He should help and uh, he is the helper and promoter. He should teach the peoples of things and act for themselves to rather than to know, organize rather than to repeat. People teacher को गार्जियन के रूप में होनी चाहिए, उन्हें उन्हें काफ़ी कॉपरेट करना चाहिए, उन्हें फ्रेंडली वे में भी है, फ्रेंड जैसा बनकर रहना चाहिए बच्चों के साथ। People will gain knowledge and skill their own initiative doing is more important than knowing. तो टीचर्स को एक ऐसा होना चाहिए कि उन्हें एक्टिविटी, उनकी एक्टिविटी में हेल्प करना चाहिए, उन्हें उन्हें इंकरेज करना चाहिए, उनकी, उन्हें डूइंग करने के लिए, कोई भी काम को करने के लिए, ताकि उन्हें बताना होगा कि आप जो भी करके सीखते हो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है नोइंग के comparison than knowing. Discipline gives lot of freedom, बच्चों को फ्रीडम देना है, ऐसा नहीं है कि इम्पोज करो उससे अनलॉक कर दो, है ना, सॉरी लॉक्ड कर दो, ऐसा कुछ नहीं है। सेल्फ डिसिप्लिन होनी चाहिए, discipline based on social and mutual understanding. तो डिसिप्लिन जो होनी चाहिए सोशल और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। अब डिसिप्लिन मतलब फ्रीडम देने का मतलब ये नहीं है कि आप किसी को कुछ भी बोल दो, मतलब सेल्फ डिसिप्लिन उनको समझाना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है, उन्हें समझाना है बच्चों को, ये चीज़ों को नॉलेज देनी है और फ्रीडम देनी है। Discipline of the people's own work and purpose of creative activity. Imposed and rigid discipline can have no place in the pragmatic school. ये स्कूल PRAGMATISM के अनुसार कोई यहाँ पर स्थान नहीं है। किस टाइप का डिसिप्लिन? रिजिड, रिजिड और इम्पोज, आप किसी को ज़बरदस्ती किसी चीज़ को थोप नहीं सकते हो, ये PRAGMATISM इसके खिलाफ है, है ना। बच्चों को, बच्चे के अकॉर्डिंग ही आपका, आपका यहाँ पर डिसिप्लिन होनी चाहिए, है ना, बच्चे जो चाहते हैं। नेक्स्ट हमारा है मेरिट ऑफ PRAGMATISM। इसका मेरिट क्या क्या है? तो pragmatism has immensely contribute to the theory of practice of education. It is not only a practical philosophy but it's a progressive one. PRAGMATISM is not based on fixed value, it is a dynamic and adaptable social philosophy. Learning in true and re-, uh, real only when they comes, uh, through doing project method and activity method. So, uh, it is develops sociability and student. It also generates sense cooperation among them. It opposes the formalism and, uh, uh, artificiality, emphasis and practical results, bias towards social efficiency, critical spirit, all, all over revolutions education. It has, uh, बच्चों को ऐसा बनाओ कि वो समाज में रहे, समाज में रहकर कोई भी काम करे और लोगों की फीलिंग को समझे। दूसरी बात है कि ट्रू एंड रियल, वो ट्रू कोई भी चीज़ों को उन लोग ट्रू तब तक ना माने जब तक कोई भी चीज़ों को प्रूव ना करें, है ना। जब तक उनकी आत्मा अंदर मन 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 में मन से आवाज़ नहीं है कि ये चीज़ सही है, ये चीज़ प्रूव किया हुआ चीज़ है, और ऐसा नहीं है कि कुछ भी आप इस जैसे हम लोग Idealism में पढ़े थे कि वहाँ पर स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया गया है, वहाँ गॉड को इम्पोर्टेंस दिया गया। तो मतलब हम जिस चीज़ों को देखें नहीं उस चीज़ पर बिलीव ना करें। इसमें PRAGMATISM में ये क्या कि रियलिज्म पर, रियलिटी पर हम लोग को बिलीव करनी चाहिए। जो चीज़ हमारे आँख के सामने है वो चीज़ पर बिलीव करो, आपका आप उसको प्रूव कर सकते हो, आप उसे डूइंग कोई भी चीज़ों को कर कर आप उस बहुत सारे नॉलेज को गेन कर सकते हो। इस टाइप के नॉलेज, इस टाइप इस टाइप के शिक्षा में विश्वास करता है PRAGMATISM। इसका डिमेरिट क्या है? PRAGMATISM कहता है कि PRAGMATISM does not advocate any absolute standard, कोई यहाँ पर एब्सोल्यूट स्टैंडर्ड नहीं होती है। Education is to help man to create his new standard of life. अलग अलग मतलब स्टैंडर्ड मतलब एक फिक्स स्टैंडर्ड नहीं होती है लाइफ को, मतलब चेंज होता है जो काफ़ी खतरनाक होता है। ऐसा मतलब क्रिटिसाइज करते हैं कुछ लोग। In the absence of eternal value the very likelihood vacuum being created a social absence of eternal, यानी कहता है कि PRAGMATISM वाले के इंटरनल इटर्नल वैल्यू जो होती है उसकी कमी होती है। There is a very likelihood of a vacuum wings, ठीक है। PRAGMATISM neglect cherished value of humanity, ये नेग्लेक्ट करता है ह्यूमैनिटी की वैल्यू को। It's of course true and human value change with the change of time and circumstances, और ये जो ह्यूमन की वैल्यू होती है वो चेंज करती है, ऐसा दोष लगाते हैं लोग। It is true that actions important and may generate thinking, ये सही है कि actions is important and it's may generate thinking, but it is specially true that all thinking does not proceed from actions only. ये सही है कि कोई भी चीज़ एक्शन से किया जा सकता है, लेकिन ये भी ये सही नहीं है कि सभी कुछ एक्शन से किया जाए, ऐसा सही नहीं है। PRAGMATISM oppose the spiritual value, PRAGMATISM जो है स्पिरिचुअल वैल्यू को अपोज मतलब उसके अगेंस्ट में है। It develop super ego in man, और PRAGMATISM वाले के अंदर सुपर ईगो क्रिएट करता है, डेवलप करता है। Scope of selfishness, selfishness, self selfless selfless humanitarianism, too much experimentalism is too bad as too much faith and traditionalism. PRAGMATISM appears to the too traditional and skeptical. PRAGMATISM appear to be too radical and skeptical. कह रहा है कि इसमें PRAGMATISM क्या करता है, इसके अंदर जैसे कह सकते हैं कि घमंड आना, तो इस तरह का चीज़ों PRAGMATISM वाले के लोग के अंदर क्रिएट होता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.